नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Himindia education YouTube channel पे। दोस्तों, एक बार फिर से Himindia education आपके लिए जॉब अपडेट लेके आए हैं। तो इस बार जो हमारे जॉब अपडेट रहेंगे वो हिमाचल प्रदेश के doctor Rajendra Prasad government medical college KANGRA के टांडा में जो स्थित है वहाँ से रिलेटेड रहने वाले हैं। तो किन के लिए यहाँ पे वैकेंसी निकली है, कैसे आप अप्लाई करेंगे, सैलरी स्ट्रक्चर क्या रहेगा, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, इसकी चर्चा हम लोग इस वीडियो में करने जा रहे हैं। तो दोस्तों, अगर आपको भी ऐसे जॉब अपडेट चाहिए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब और बेल बटन को ऑन जरूर कीजिएगा ताकि आपके पास जो हम लोग डेली जॉब अपडेट्स लेके आते हैं वो पहुंचते रहें। तो स्टार्ट करते हैं इस नोटिफिकेशन के साथ। तो देख सकते हैं आप स्क्रीन में इस वक्त की एक सितंबर 2022 की ये नोटिफिकेशन रहेगी जो आज इनके द्वारा अपलोड की गई थी वेबसाइट पे। तो उसी से रिलेटेड हमारा ये अपडेट रहेगा। एक दिन के अंदर हम लोग आपको अपडेट करवा रहे हैं जितने भी हिमाचल प्रदेश में जॉब या वैकेंसीज निकल रही हैं। तो इनके द्वारा जो दोस्तों एप्लीकेशनें मांगी गई है रिटन एग्ज़ाम के लिए, फील्ड वर्कर की ये पोस्ट रहेगी, कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे इसको भरा जा रहा है और रिसर्च रिसर्च प्रोजेक्ट से रिलेटेड ये वैकेंसी रहेगी फील्ड वर्कर की, जिसके जो रिसर्च रहेगी वो चंबा, ऊना और KANGRA ज़िले के हिमाचल प्रदेश से रिलेटेड रहने वाली है। नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो इसमें नंबर ऑफ पोस्ट जो है वो एक रहेगी। एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करें तो ग्रेजुएशन है जिनकी साइंस में या फिर रेलेवेंट सब्जेक्ट में, या जिन्होंने जीएनएम नर्सिंग की है या डीएमएलटी की है, वो इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो इसको जो अप्लाई करने की लास्ट डेट है वो 21 सितंबर 2022 रखी गई है। 22 सितंबर को ही आपका जो है रिटन एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा और वेन्यू जो इसका रहेगा वो third floor lecturer lecture hall community medicine doctor R P G M C KANGRA Tanda रहेगा। और एग्जामिनेशन का जो टाइम है 12 से 1 बजे रहने वाला है। तो दोस्तों अप्लाई कैसे करना है, तो इस पर अब चलते हैं कि अप्लाई करने के लिए जो आपने है एक सिंपल एप्लीकेशन लिखनी है। एप्लीकेशन के साथ आपने इस पर अपने सारे सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स लगाने हैं, चाहे वो कैटेगरी हो, बोनाफाइड हो, या फिर आपके एसेंशियल क्वालिफिकेशन टेंथ प्लस टू या फिर ग्रेजुएशन इन साइंस के सर्टिफिकेट हो, इन सबको सर्टिफिकेट को जो है आपको इनके बताए गए पते पे भेज देना होगा। याद रखिएगा आपके जो एप्लीकेशन फॉर्म और सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट है वो 21 सितंबर तक पहुंच जाने चाहिए। किसी प्रकार की फ़ीस जो है इनके द्वारा नहीं रखी गई है। तो इस प्रकार से आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यानी कि जो इसका अप्लाई करने का प्रोसेस है वो ऑफलाइन रहेगा। एप्लीकेशन फॉर्म जो है इनके द्वारा कोई भी नहीं दिया गया है, ना तो कोई बायोडाटा फॉर्म दिया गया है, तो एक एप्लीकेशन जो है आपको खुद से जनरेट करनी होगी। इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट बताए गए हैं, उसकी तरफ चलते हैं। बी पॉइंट में बताया गया है कि it is to compulsory to bring all the original application during at the time of joining. Joining के टाइम जो है आपको अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट वहाँ पे चेक करवाने पड़ेंगे। टी ए डी ए आपको किसी प्रकार का नहीं दिया जाएगा। पोस्ट को जो है टेम्परेरी भरा जा रहा है 89 डेज़ के लिए। इसको फर्दर में भी एक्सटेंड किया जा सकता है, बेस करेगा आपकी प्रोजेक्ट के ऊपर या फिर आपकी परफॉर्मेंस के ऊपर। और आपको इसमें कभी भी टर्मिनेट किया जा सकता है किसी भी कारण से। और अगर आपको ये टर्मिनेट करते हैं तो या तो आपको ये एक मंथ का नोटिस देंगे या फिर एक मंथ की एडवांस सैलरी देंगे।
तो अगर कैंडिडेट भी इस पोस्ट को लीव करना पड़ेगा तो उसको भी, कैंडिडेट को भी या तो एक मंथ की सैलरी देनी पड़ेगी या एक महीने पहले अपना रेजिग्नेशन लेटर का नोटिस देना पड़ेगा। एसेंशियल क्वालिफिकेशन जैसे कि हमने पहले ही बताया कि ग्रेजुएशन या डिग्री होनी चाहिए आपकी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से, और क्वालिफिकेशन में ग्रेजुएशन में रिलैक्सेशन उनको मिल सकती है जिन्होंने आईसीएमआर के जिनके पास एक्सपीरियंस होगा। इसके अलावा जो कुछ और इम्पोर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, तो ये आप इस स्क्रीन में देख सकते हैं। तो अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमारी वेबसाइट www.him-india.com से इसकी पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस वीडियो में दोस्तों हमारा यही जॉब अपडेट था। ऐसे ही और जॉब अपडेट आपके लिए हम लेके आते रहेंगे। चैनल को सब्सक्राइब, बेल बटन को ऑन जरूर कीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक कीजिएगा। Thank you for watching Himindia education.